इरान के राश्पती इबराहिम रईसी को लेकर एक बड़ी ख़बर सामने आई है असल में इबराहिम रईसी को लेकर जा रहा है हलिकॉप्टर अजर बैजान में दुर्गटना ग्रस्थ हो गया है हला कि अभी तक ये पता नहीं चल सका है कि हलिकॉप्टर में सवार लोग के सालात में है लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस हलिकॉप्टर पर सवार राश्पती के कुछ साथी केंद्रिय मुख्याले से संपर्क करने में सक्षन थी इससे उमीद जागी है कि ये दुरघटना बिना किसी हताहत के खत्म हो सकती है बता दें कि इरान के राश्पती रईसी के काफिले में तीन हलिकॉप्टर शामिल थे जिन में से दो पर मंतुरी और अधिकारी सवार थे जबकि एक पर खुद रईसी सवार थे हाला कि राहत की बात ये है कि बाकी दोनों हलिकॉप्टर अपने गंतव्य पर पहुँच गए है बताया जा रहा है कि इरानी राश्पती के साथ हरिकॉप्टर में तबरीज के शुकुरवार की प्रार्थना के इमाम सेयद मुहम्मद अली और विदेश मंत्री होसैन भी थे जानकारी के मुताबिक ये पूरी घटना इरान की राजधानी तहरान से लगभग 600 किलोमिटर उत्तर पश्चिम में अजर बैजान देश की सीमा परिस्थित शहर जोलफा के पास होई है वहीं इरानी मीडिया के हवाले से मिली खवर के मुताबिक बचाओ कर्मी घटना स्थल पर पहुँचने का प्रयास कर रहे हैं लेकिन खराब मौसम के कारण इसमें बाधा आ रही है कहा जा रहा है कि ये पूरी घटना किसी जंगली इलाके में घटी है असल में इरानी राश्पती इबराहीम रईसी अजर बैजान दौरे पर गई हुए थे इस दौरान उन्होंने अजर बैजानी राश्पती इलहाम अलियेब से मुलाकात की मुलाकात के बाद रईसी ने कहा कि इरान और अजर बैजान गंडराज फिलिस्तीनी लोगों का समर्थन करना जारी रखेंगे क्योंकि दोनों पक्ष इसराइल से नफरत करते हैं रईसी ने अपने अजर बैजानी समकक्ष इलहाम के साथ बादशीत के दौरान कहा कि फिलिस्तीनी मुद्दा इस्लामी दुनिया का सबसे महट पूर्ण मुद्दा है और इरानी और अजर बैजानी देशों को फिलिस्तीनी लोगों के समर्थन और इसराइली शासन के प्रती उनकी नफरत में कोई संदेह नहीं है। बता दें कि इरान और अजर बैजान के राश्पतियों ने अरास की सीमा पर बने संयुक्त किस कलासी बांध के उद्खाटन के लिए एक समारोह के मौके पर मुलाकात की थी। राश्पति रईसी ने इस परियोजना को विकास का प्रतीक और आपसी सहयोग का विस्तार करने के लिए दोनों देशों के दृड संकल्प का संकेत बताया। उन्होंने ये भी कहा कि अजर बैजान के इरान के साथ संबंध अटूट है। रईसी ने आगे कहा कि इरान और अजर बैजान को अपने आपसी संबंधों को बढ़ावा देने के अलावा उन संगठनों के माध्यम से क्षेत्रिये और अतरिक्ष शेत्रिये सहयोग को भी बढ़ावा देना चाहिए जिनके दोनों पक्ष सदस्से हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आये तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वहीं तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें।